अगर आपका पहले uan number नहीं बना है तो कंपनी अपने पोर्टल से कैसे आपका uan number क्रिएट करती है, क्या-क्या डिटेल्स उन्हें डालनी होती है, इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखाने वाला हूं। मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूं। जो आप देखने जा रहे हैं ये एक पेड कोर्स का हिस्सा है, लेकिन ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके इसके लिए मैं यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ डाल रहा हूँ। आप यहाँ जो देखेंगे वो एक रियल जानकारी होगी। यहाँ पे मेरे पास एक ऐसा Aadhar card है जो कहीं भी किसी भी कंपनी में अभी तक जॉब नहीं किया है, और अगर मैं इस मेंबर का अगर मैं uan number क्रिएट करने जाऊंगा तो मुझे क्या-क्या जानकारी डालनी है ताकि मेरा uan number बन जाए। इसके लिए सबसे पहले मैं अपना एम्प्लॉयर पोर्टल लॉगिन कर लेता हूं। लॉगिन करने के बाद आपको मैंने एक वीडियो बना के दी थी जहां पे मैंने बताया था कि क्या हम अपने पुराने uan number, जो हमारा uan number है, अगर मेरा Aadhar card से कनेक्टेड है तो क्या मैं हाइड कर सकता हूं, हाइड नहीं कर सकता। तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। फिलहाल मैं चलता हूं, नए एम्प्लॉय को हमें रजिस्टर करना है। रजिस्टर इंडिविजुअल पे गए, उसके बाद देखिए मैंने आपसे कहा कि हमारा पहले कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है तो हम यहाँ पे नो कर रहे हैं। नो करने के बाद हमें यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बो, बोल रहा है भरने के लिए। देखो नाम होना चाहिए Aadhar card के हिसाब से, डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए Aadhar card के हिसाब से, जेंडर जिस जिस पे रेड लगा हुआ है वो भरना अनिवार्य है, और जिन पे रेड नहीं लगा है जैसे क्वालिफिकेशन पे रेड नहीं लगा है, मोबाइल नंबर पे रेड नहीं लगा है, ईमेल आईडी पे रेड नहीं लगा है, इंटरनेशनल वर्कर पे रेड नहीं लगा है, तो ये सब भरना अनिवार्य नहीं है। केवाईसी के नीचे चलें तो यहाँ पे हमें पैन कार्ड डालना ज़रूरी नहीं है, हमें Aadhar card डालना ज़रूरी है, लेकिन हम बैंक यहाँ पे चाह के भी नहीं डाल सकते हैं क्योंकि कंपनी के पास से बैंक डालने की पावर छीन ली गई है। और एक चीज़ और है कि आपका जो आधार डिटेल है वो बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर आप आधार डिटेल सही नहीं डालेंगे तो आपका नहीं बनेगा। तो अब मैं यहाँ पे एक एक करके जानकारी डाल रहा हूँ, किसी की निजी जानकारी होती है इसके लिए मैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन आपको मैं बताता जाऊँगा कि मैं क्या-क्या डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे किसी, अ, फीमेल का मैं यहाँ पे, अ, एंटर कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे कोई भी, अ, वैल्यू गलत डालता हूँ, जैसे स्पेलिंग में एक भी अक्षर मैंने गलत डाला जो Aadhar card से मैच नहीं होता होगा, तो ये मेरी रिक्वेस्ट आगे नहीं बढ़ेगी, मेरे को एरर दिखा देगा। अब ऐसा नहीं है, अगर आप लोग बोलते तो मैं दिखा देता एरर, या फिर मैं दिखा दूं एरर। एक बार आपको एरर डाल के दिखा दूं कि देखो जी इस तरह का एरर आता है अगर हम कोई मिसमैच डालते हैं। मैं डाल के दिखा देता हूं। हम मैरिड वाला अनमैरिड वाला स्टेटस डाल रहे हैं, उसके बाद हम ये डाल रहे हैं, उसके बाद हम वेजेस डाल रहे हैं। ये मेंबर की जो है, मैं नया uan क्रिएट नहीं कर रहा हूँ, मैं बस यहाँ पे सैंपल दिखाऊंगा आपको कि किस तरह से ये चीज़ें होती हैं। तो वरना तो ये मेंबर का अगर हमने uan क्रिएट कर दिया तो इसकी एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो जाएगी, इसके सर्विस रिकॉर्ड में ये कंपनी आ जाएगी, तो ये काम हमें नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं मैं फ़िलहाल एक अक्षर गलत डाल रहा हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ कि ये एरर लेगा या फिर एक्सेप्ट कर लेगा। देखो ये मैंने यहाँ डाला तो यहाँ पे कह रहा है कि मेंबर नाम आपने गलत डाला है, Aadhar card से मैच नहीं कर रहा है, ठीक है ना।
तो यहाँ पे एक एरर आ गया, कई तरह के एरर आ सकते हैं, तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल सही जानकारी ऐड कर देता हूँ। एक स्पेलिंग मैंने ठीक कर दी, उसके बाद मैंने सेव कर दिया। देखिए पहले कुछ और एरर आ रहा था, अभी यहाँ पे एरर ठीक हो चुका है। अब यहाँ पे कह रहा है देखो जी, जो आप यहाँ पे एंटर करने वाले हो ये किसी मेंबर की जानकारी आप एंटर करने वाले हो। अगर आप ओके करते हैं तो ऐसा नहीं है कि ये मेंबर ऐड हो जाएगा, ये मेंबर यहाँ आ जाएगा पेंडिंग फॉर अप्रूवल में। पेंडिंग फॉर अप्रूवल में आने के बाद फिर मैं इसे कैंसिल कर दूंगा। आपके लिए मैं इतना रिस्क ले रहा हूँ कि इस मेंबर को मैं ऐड कर रहा हूँ। देखिए ये हमने ऐड किया, ऐड होने पे अभी इसका uan number क्रिएट नहीं हुआ है। ध्यान दीजिए अभी इसका uan number क्रिएट नहीं हुआ है। इसका uan number क्रिएट करने के लिए एक और प्रोसेस करना होता है जिसमें मेंबर पे जाके अप्रूवल्स में जाना होता है। अप्रूवल्स में मैं जाऊंगा तो वहाँ पे ये आ जाएगा कि ये एक रिक्वेस्ट पेंडिंग है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ ये कहाँ पे आता है। यहाँ देख सकते हैं आप, मैंने अभी वहाँ पे एक रिक्वेस्ट रेज की है जो कि यहाँ पे मेरे पास आ गई। यहाँ पे अप्रूव करने का आ रहा है और यहाँ रिजेक्ट करने का आ रहा है। तो मुझे तो किसी हाल में इसको ऐड नहीं करना है। अगर मेरे को ऐड करना होगा तो मैं सिंपल सा अप्रूवल दबा दूंगा और ये इस मेंबर का जो है ना वो क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे फ़िलहाल मैं यहाँ से रिजेक्ट कर सकता हूँ, या फिर अगर मैं वापस से रजिस्टर करने पे जाऊँगा तो यहाँ पे मेरे पास नीचे की तरफ ये एक पेंडिंग रिक्वेस्ट में आ जाता है जो अप्रूवल के लिए पेंडिंग है। तो यहाँ से फ़िलहाल मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ से मैंने ये डिलीट कर दिया। तो मैंने आपको इस वीडियो में क्या दिखाया, इस वीडियो में मैंने आपको ये दिखाया कि अगर मेरे पास कोई ऐसा एम्प्लॉय आता है जिसने पहले कहीं काम नहीं किया है तो उस एम्प्लॉय का uan number क्रिएट कैसे होता है। uan number जब मैं अप्रूवल दे दूंगा अगले ही सेकंड में एक uan number क्रिएट हो जाएगा और वो uan number मैं उस एम्प्लॉय को दे सकता हूं और वो एम्प्लॉय का जो वो uan number होगा वो लाइफ टाइम चलेगा। तो लाइफ टाइम चलने वाली जो चीज़ है उसमें अगर आप इस चीज़ को खुद के लिए कर रहे हैं या फिर आप कंसल्टेंट होने के नाते कर रहे हैं तो मेरी बात ध्यान से समझ लीजिए। जो भी आप मेंबर की डिटेल डालने वाले हैं वो मेंबर के पूरी ज़िंदगी उसको परेशान कर सकता है, इसलिए बहुत ध्यान से सही जानकारियाँ डालनी है। किन चीज़ों का ध्यान रखना है, देखिए Aadhar card में जो नाम डेट ऑफ बर्थ है वो तो आप बिल्कुल सही डालेंगे, लेकिन फादर नेम बहुत ध्यान से डालना है, जो मेंबर के Aadhar card में है वही डालना है। साथ में ही ये भी ध्यान रखिए कि जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो जो सही डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो डालना है। और अगर मंथली वेजेस, मंथली वेजेस पे ध्यान दीजिए, अगर आप किसी एम्प्लॉय को ऐड कर रहे हैं जिसकी तनख्वाह पंद्रह हज़ार से ज़्यादा है, बेसिक वेजेस, बेसिक वेजेस अगर पंद्रह हज़ार से ज़्यादा है तब आप यहाँ पंद्रह हज़ार से ज़्यादा डालेंगे। अगर आप यहाँ पे पंद्रह हज़ार से ज़्यादा डालेंगे तो उसकी बाय ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक उसकी ईपीएस में नॉट अवेलेबल आ जाएगा, मतलब वो ईपीएस का मेंबर नहीं होगा। ये मैं उसके लिए कह रहा हूँ जो मेंबर पहले कहीं काम नहीं किया है, जो मेंबर आपके पास फर्स्ट टाइम आया है, तो जब कोई मेंबर फर्स्ट टाइम आता है तो एक तरह से आप उसका अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं और अगर आपने कुछ गलती कर दी तो आने वाली कंपनियां भी वही गलती करती रहेंगी। तो बहुत ध्यान से और बहुत ही सावधानी से ये काम करना चाहिए। तो आपको अगर लगा हो कि मैंने ये वीडियो आपको अच्छे तरीके से बताई है तो आप इस चैनल को सपोर्ट कीजिए। ये जो जानकारी आपको दी जा रही है ये एक पेड कंटेंट है जो मैं यहाँ पे फ्री में डाल रहा हूँ ताकि लाखों लोगों का फ़ायदा हो सके। तो आप यहाँ पे ज़रूर से सपोर्ट कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो thank you आप कमेंट में लिख सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।